नमस्कार दोस्तों, Market Prediction में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे Indian railway finance corporation limited share के बारे में। शेयर का शॉर्ट फॉर्म जो है आप देखें irfc, जो कि आप आराम से बहुत जगह सुने होंगे या फिर देखे होंगे। आपके अगर वॉच लिस्ट में ऐड नहीं है तो वॉच लिस्ट में ज़रूर इस शेयर को ऐड करें, because मैं बात करूँ इस शेयर का प्राइस लगभग बीस रुपये से बाईस पच्चीस रुपये ट्रेड करता था। आज ये फोर्टी सेवन रुपीज़ है, लगभग एक डेढ़ साल पहले की बात है, और आज यहाँ पे काफ़ी डबल पैसा कर चुका है लोगों का। आप इस शेयर के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं because अभी भी काफ़ी भरोसेमंद शेयर है, साथ ही DIVIDEND भी देता है। तो यहाँ पे इस वीडियो का बनाने का पर्पज़ ये रहेगा दोस्तों कि एक लेवल रहता है कि जहाँ पे हम बाइंग करके शॉर्ट टर्म में एक अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं, जो कि अगर आप देखें फोर्टी सेवन रुपीज़ के आसपास शेयर का प्राइस चल रहा है। Then हम यहाँ पे पाँच से दस रुपये का प्रॉफिट आराम से इस शेयर के अंदर दो से तीन महीने के अंदर निकाल सकते हैं। तो कौन से लेवल पे बाइंग करना चाहिए वो मैं आपको यहाँ पे चार्ट पैटर्न के थ्रू अच्छे से समझाऊंगा। उससे पहले आप यहाँ पे irfc के स्टॉक डिटेल्स के बारे में जाने बहुत ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि आप स्टॉक को बाइंग कर रहे हैं। तो यहाँ पे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा because ऐसे ही प्रॉफिटेबल नॉलेजेबल वीडियो बनाते रहते हैं और आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। Then यहाँ पे अगर मैं बात करूँ शेयर के बारे में, शॉर्ट टर्म के अंदर आप बाइंग करते हैं तो एक मैंडेटरी पॉजिटिविटी देखने को मिलती है और एक सौ सत्ताईस परसेंट के एक साल के अंदर रिटर्न दिए। सेक्टर में इसने सत्रह परसेंट के रिटर्न दिए और मार्केट रिटर्न्स भी देखें तो दस परसेंट के रिटर्न देखने को मिलते हैं। मार्केट कैप इसका अभी बासठ हज़ार चार सौ दो करोड़ का मार्केट कैप है। और साथ ही अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे फुली फंडामेंटली अभी इस शेयर को देख लेते हैं। जहाँ पर अगर हम बात करें क्वालिटी की तो एवरेज देखने को मिलती है, वैल्यूएशन अट्रैक्टिव है, फाइनेंशियल ट्रेड भी थोड़ा सा फ्लैट देखने को मिलती है। इसके मैं कहूँगा कि आप इस शेयर पे भरोसा कर सकते हैं। पी रेशियो देखें दस पॉइंट के साथ है। साथ ही यहाँ पे DIVIDEND भी कंपनी लगभग तीन परसेंट का DIVIDEND यहाँ पे देखने को मिलता है। तो आने वाले टाइम पे इंक्रीजमेंट हो सकता है because यहाँ पे काफ़ी अच्छी कंपनी मैं मानता हूँ और लेवल्स भी काफ़ी अच्छे देखने को मिलते हैं। और छोटा शेयर है, अभी भी यहाँ पे फोर्टी सेवन के रुपीज़ के आसपास है, लेकिन आने वाले टाइम पे ये भी और भी अच्छे से परफॉर्मेंस करने वाला है। प्रमोटर्स की होल्डिंग देखें आप तो एटी सिक्स परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग है। एफ I S ने वन परसेंट बाइंग किया हुआ है। म्यूचुअल फंड ने अभी थोड़ा सा कम किया है, एक परसेंट से जीरो पॉइंट सत्तर परसेंट किया है। इंश्योरेंस कंपनी ने वन पॉइंट टू फाइव परसेंट किया है। Then D I S ने थोड़ा सा स्टेक अभी zero point zero one percent बढ़ा है। पब्लिक के अंदर भी दस परसेंट की होल्डिंग यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिलती है। ओवरव्यू अगर मैं बात करूँ चार्ट पैटर्न के हिसाब से, जो कि आपको बाइंग करने के लेवल में बता रहा हूँ कि कौन से लेवल हो सकते हैं जहाँ पे आप बाइंग करके अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। तो मैं बता रहा हूँ अगस्त के महीने से इस शेयर के अंदर काफ़ी तेज़ी देखी गई है। जो चौंतीस पैंतीस रुपये से शेयर का प्राइस डायरेक्ट पचास से बावन रुपये से ऊपर चला गया। Then अभी अगर बाइंग का अपॉर्चुनिटी बनाना भी चाहते हैं तो थोड़ा मुश्किल आपके लिए होता रहेगा। मैं कहूँगा कि अगर आपको बाइंग करना है तो इस शेयर के अंदर एक लेवल बनता है फोर्टी फाइव के आसपास। फर्स्ट बाइंग है, फर्स्ट बाइंग मतलब जो भी आपके पास पैसा है उसका आधा बाइंग कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट आपको जो पैसा यूज़ करना है वो ये लेवल जो आपको देखने को मिल रहा है चालीस से बयालीस के आसपास आप बाइंग करना है। फर्स्ट बाइंग पैंतालीस से छियालीस सैंतालीस के आसपास, सैंतालीस बहुत ज़्यादा हो जाएगा, पैंतालीस से छियालीस के लेवल पे बाइंग करना है। नेक्स्ट आपका चालीस से बयालीस के लेवल पे बाइंग करना है। तो आप एक लेवल पे बने रहेंगे और जब भी ये प्रॉफिट होएगा, मार्केट ऊपर जाएगा और या फिर कंपनी को प्रॉफिट होएगा तो आपको शेयर का प्राइस लगभग बावन से ऊपर ही दिखाई देगा। Thank you, धन्यवाद। सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।